नमस्कार, आज हम बात करेंगे Economic Survey 2022। आ, पिछले हफ्ते 31 जनवरी को ये Economic Survey पेश किया गया पार्लियामेंट में फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा। इसके क्या हाइलाइट्स हैं और हमारे लिए क्या निष्कर्ष निकलते हैं, आज इसके बारे में बात करेंगे। इंग्लिश का वीडियो ऑलरेडी हमने डाला था, आप में से कुछ लोगों ने देखा है और कुछ की गुजारिश थी कि हिंदी में भी बने, तो हिंदी में भी हम ये वीडियो बना रहे हैं। तो अगर स्नैपशॉट देखें तो आज हम बात करेंगे जीडीपी ग्रोथ की, पूरे भारतीय इकोनॉमी की, जिसमें जीडीपी ग्रोथ, उसके अंदर सेगमेंट्स जो हैं, सेक्टर्स जो हैं, जैसे इंडस्ट्री, सर्विसेज, एग्रीकल्चर, इसके बारे में बातचीत होगी। फिस्कल डेफिसिट के क्या हाल हैं, क्या Trends आ रहे हैं, inflation कहाँ जाते दिख रहा है, inflation के क्या ट्रेंड है, बहुत कंज्यूमर और होलसेल inflation के, और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स किस तरह से भारत के दिख रहे हैं। अब हम दुनिया का चौथा सबसे बड़ा राष्ट्र बन गए हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स के तौर पे, तो बहुत मूल्यवान हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हो गए हैं, उसके बारे में बातचीत करेंगे। एक्सटर्नल सेक्टर, एक्सपोर्ट्स वगैरह के बारे में भी बातचीत करेंगे। तो पहले चलते हैं जीडीपी ग्रोथ की तरफ। तो इस साल उम्मीद है 9.2% की ग्रोथ की। ये है अप्रैल 1 2021 से मार्च 31 2022 तक। ये जो फाइनेंशियल ईयर 2022 जो हम कहते हैं, उसमें हमें उम्मीद है भारत विश्व का बड़े, विश्व की बड़े इकोनॉमीज में, 10 बड़े इकोनॉमीज में सबसे तेजी से भारत ही ग्रो करेगा जीडीपी 9.2%। और अगले साल भी हम विश्व के बड़े इकोनॉमीज में सबसे तेज ग्रो होने वाली राष्ट्र रहेंगे, सबसे तेज ग्रो होने वाली इकोनॉमी रहेंगे। आठ से साढ़े आठ परसेंट का प्रोजेक्शन दिया है Economic Survey ने। देखते हैं इसके पीछे क्या है। तो वो कह रहे हैं कि इस साल की जो ग्रोथ है उसके पीछे है बहुत बढ़िया वैक्सीन, लगभग 160 करोड़ वैक्सीन भारत में लग चुके हैं। 70% जो वैक्सीन के हकदार थे उनमें से 70% को दो वैक्सीन लग चुके हैं और 90% से ज़्यादा भारतीय जो के उस सेगमेंट में आते हैं उनको एक डोज मिनिमम लग चुकी है। फिर <coughs> जो गेन्स आए सप्लाई साइड रिफॉर्म से, जो Atmanirbhar Bharat, PLI scheme, ease of doing business, startup India, सब साइड जो सप्लाई साइड रिफॉर्म रहे उसके कारण भी ये नौ दशमलव दो प्रतिशत की ग्रोथ है। आसान करना, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो मैंने कहा, ईज ऑफ लिविंग जो सरकार ने एक ध्येय बनाया है अपना, उससे भी काफ़ी इसमें सहायता मिली। एक्सपोर्ट हमारे बड़ी तेज़ी से ग्रो किए। अब मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स मतलब गुड्स का जो एक्सपोर्ट है इस साल लगभग 400 बिलियन डॉलर क्रॉस हो जाएगा और आखिर के महीनों में 40 बिलियन प्रति माह का प्रति मंथ हर मास में 40 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट होना लग रहा है पॉसिबल। और कैपिटल स्पेंडिंग, सरकार ने इस साल 2022 में लगभग साढ़े पाँच लाख करोड़ की कैपिटल स्पेंडिंग करने का की घोषणा की थी। उसमें से लगभग पैंसठ प्रतिशत ऑलरेडी खर्च हो चुका है नवंबर तक, और लग रहा है कि आखिरी चार महीने में बाकी का भी बड़ा हिस्सा खर्च हो जाएगा। और अगले साल के लिए भी बहुत बड़ा एक बुलंद नंबर साढ़े सात लाख करोड़ का उन्होंने रखा है कैपिटल स्पेंडिंग के लिए। तो ये भी बहुत सहायता दे रहा है इकोनॉमी को रिकवर होने में। दूसरा, बाकी मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस क्या कह रहे हैं, जो हमारा आठ से साढ़े आठ प्रतिशत प्रोजेक्शन है जीडीपी का, वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि आठ दशमलव सात प्रतिशत भारत ग्रो करेगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक वो कहता है कि साढ़े सात प्रतिशत, और आईएमएफ का जो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक प्रोजेक्शन वो निकालते हैं आ, आ, साल में दो बारी, वो जनवरी में जो आ, आया उसका, उसमें उन्होंने कहा कि भारत नौ प्रतिशत ग्रो करेगा। तो सोच लीजिए आठ से साढ़े आठ प्रतिशत सरकार कह रही है और बाकी मल्टीलैटरल एजेंसीज भी इसी रेंज में कह रही है। आईएमएफ थोड़ा ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है, वो नौ परसेंट कह रहे हैं। देखते हैं कितना जाते हैं। तो हमने जीडीपी ग्रोथ ओवरऑल कवर की। अब हम इंडस्ट्री, सर्विसेज और एग्रीकल्चर, ये तीनों जो क्षेत्र हैं जीडीपी के अंदर, इनके ऊपर थोड़ी बारीकी से देखते हैं। तो इंडस्ट्रियल ग्रोथ बहुत तेज़ी से बढ़ी। एक स्लो डाउन आया था 2019-20 में, मार्च में लॉकडाउन के कारण भी एक इम्पैक्ट हुआ था और वैसे भी इकोनॉमी थोड़ी धीरे हो रही थी, और 2020-21 में बहुत फ़र्क पड़ गया क्योंकि फर्स्ट वेव और सेकंड वेव के आने से काफ़ी असर पड़ा, जो ये इंडस्ट्री नीचे हो गई, माइनस सेवन हो गया। जो अच्छी बात है कि सेकंड वेव दूसरे मई 2022, 2021 में होने के बावजूद हमने देखा 11.8 परसेंट इंडस्ट्री का उछाल है इस साल में। तो बहुत तेज़ी से इंडस्ट्री ने फिर से रिकवर किया है। जो सरकार की नीतियाँ हैं सप्लाई साइड की आ, और ये सब पीएलआई स्कीम वगैरह जो भी आ रही हैं, प्रोत्साहन मिला। साथ में सरकार ने जो टैक्स में रियायत दी, कॉर्पोरेट टैक्स का कट किया और मैन्युफैक्चरिंग अगर आप नया यूनिट लगाते हैं उसमें भी टैक्स की रियायतें दी, उससे भी काफ़ी मदद मिली ये इंडस्ट्रियल उछाल में। ओवरऑल देखें तो आईआईपी जो हम कहते हैं, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, जो पूरा इंडस्ट्री का एक सूचांक होता है, वो 17 परसेंट से ज़्यादा अब अप्रैल से नवंबर के महीनों में ग्रो हुआ, जो माइनस फिफ्टीन परसेंट था पिछले साल, इस साल 17 परसेंट उछला। और जो net profit to sales ratio है बड़ी कंपनियों का, वो 10 परसेंट आ गया। बहुत ज़बरदस्त एक नंबर आया। तो ये क्या दिखा रहा है कि कंपनियों का जो बॉटम लाइन है, प्रॉफिट्स है, वो बढ़ने लग गए उनके सेल्स के मुकाबले में। 30 percent increase in road construction, तो सड़कें बनाने का काम अब 36 किलोमीटर प्रतिदिन चल रहा है, जो पहले 28 किलोमीटर प्रतिदिन होता था। तो बहुत ये सराहनीय है कि बहुत तेज़ी से काम चलता रहा सड़कों पे, कोविड के बावजूद ये काम जारी रहा और अब कोविड के बाद 36 किलोमीटर दिन का सड़क बनाया जा रहा है। भारतीय रेल में बहुत ज़बरदस्त पाँच गुना कैपेक्स बढ़ गया है, सवा दो लाख करोड़ इस साल, दो दशमलव पंद्रह लाख करोड़ इस साल खर्चे किए जाएंगे। 2014 के लेवल से ये पाँच गुना बढ़ गया है। तो जहां हम चालीस हज़ार करोड़ सालाना भारतीय रेल में कैपिटल एक्सपेंडिचर करते थे, अब हम दो लाख करोड़ कर रहे हैं और इस साल की बजट में तो ये नंबर और बढ़ाया गया है। पीएलआई स्कीम इंट्रोड्यूस की गई ताकि कई क्षेत्रों में कंपनियों को सहारा मिले और सरकार सब्सिडी देगी इन कंपनियों को नई फैक्ट्रियां, नए जॉब्स क्रिएट करने के लिए। और ना केवल फिजिकल तौर पे बट डिजिटल तौर पे भी इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जा रहा है। तो आ, सरकार की नीतियों से physical you know road, railway, पुल, पोर्ट्स, एयरपोर्ट्स, वेयर हाउसेस, ये सब तो बन ही रहे हैं, बट डिजिटल की तरफ भी सरकार का उतना ही ध्यान है और ये हमने बजट में भी देखा। सर्विस सेक्टर पे आए, इंडस्ट्री हमने कवर कर ली, सर्विस सेक्टर फिर गिरा पिछले साल और ये आ, हमारा आ, जो जीडीपी है उसमें लगभग 55% सर्विस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन रहता है। तो बहुत ज़रूरी है सर्विस सेक्टर। सर्विस है सारी services, tourism, travel, telecom services, financial services से लेके जितनी भी आप सर्विसेज देख लीजिए इकोनॉमी में, वो सर्विस सेक्टर में आती हैं। तो 8.4% गिरा था पिछले साल, उसके सामने 8.2% ये उठ गया है फिर से। तो बड़ी तेजी से उठा। जो हाई कांटेक्ट है, जहाँ लोग खुद जाते हैं, जैसे बाहर खाना खाने, शॉपिंग हो गई या सिनेमा घर हो गए, टूरिज्म हो गया, पर्यटन के लिए लोग जाते हैं, वो सब अभी भी प्रॉब्लम है। एयरलाइंस में इंटरनेशनल फ्लाइट्स अभी भी बरकरार नहीं हुई है, बट डोमेस्टिक काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है, अभी भी कम है अपने पिछले पीक से, बट तेज़ी से बढ़ रहा है। तो हाई कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट इंटेंसिव जो इंडस्ट्रीज हैं सर्विस में, वो नहीं रिकवर हुई, बट बाकी हम देखिए जो ऑनलाइन सर्विसेज हैं, डिजिटल सर्विसेज हैं, ई कॉमर्स है, ये तेज़ी से बढ़ रही हैं और इन्होंने वो गैप फिलअप कर दिया इकोनॉमी में। सो सर्विस सेक्टर को आ, का विश्लेषण देखें तो 8.2% इस साल ग्रोथ होने की उम्मीद है 2021-22 में। सेकेंड वेव में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा आ, हमारे हाई फ्रीक्वेंसी इंडिकेटर्स जो बताते हैं, जैसे आ, सड़क हो गया, रेल हो गया, एयर ट्रैवल हो गया, ये सब में इतना फर्क नहीं पड़ा। दिखाता है कि ना केवल सरकार बट लोगों को भी अब समझ आ गई कि इस कोविड के खतरे को कैसे पार पाना है और बिजनेस चलाते रहना है कैसे, और सरकारों ने भी इतना लॉकडाउन नहीं किया, उससे भी थोड़ा मदद मिला। 21% ग्रोथ इन सर्विसेज एक्सपोर्ट्स, तो सर्विस के हमारे एक्सपोर्ट्स अब आ, 2019 के 20 के लेवल से ज़्यादा हो गए, प्री पैंडेमिक से आगे बढ़ गए हैं। और 16 16 बिलियन डॉलर एफडीआई, ये जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आता है भारत के अंदर, 16 बिलियन उसमें सर्विसेज सेक्टर में आया और ये पूरे एफडीआई का लगभग चौवन प्रतिशत है। तो बहुत एक बड़ा अमाउंट सर्विसेज में आ रहा है विदेशी निवेशकों से लंबी अवधि के कैपिटल के तौर पे। ये बहुत ही सराहनीय चीज़ हो रही है।
दूसरा, वर्ल्ड कमर्शियल सर्विसेज एक्सपोर्ट में, दुनिया भर की कमर्शियल सर्विसेज के एक्सपोर्ट में हमारा अब शेयर फोर परसेंट हो गया 2020 में, बहुत अच्छा है और बढ़ना चाहिए। चौदह हजार नए स्टार्टअप भारत में शुरू हुए 21-22 में। अब भारत विश्व का तीसरा बड़ा ऐसा देश है जो स्टार्टअप नंबर में, स्टार्टअप इकोसिस्टम में, अमेरिका और चीन हो गए पहले दो और हम तीसरे बड़े हो गए। बहुत रिफॉर्म सरकार करती जा रही है सर्विस सेक्टर के लिए, जैसे कि telecom regulations IT BPO sector को तंग कर रही थी, वो हटाई गई। स्पेस सेक्टर में प्राइवेट प्लेयर्स को आने दिया, निजी प्लेयर्स को प्रोत्साहन दिया जा रहा है इस तरह के। और 44 इंडियन स्टार्टअप यूनिकॉर्न बन गए। यूनिकॉर्न क्या होता है? जिसकी मार्केट कैप एक बिलियन डॉलर क्रॉस हो जाए। तो 44 ऐसी कंपनियाँ हैं 2021 में जो यूनिकॉर्न बनी और भारत में अब कुल ऐसी कंपनियाँ तिरासी की हो गई हैं। और नया साल देखें 2022 में ही पाँच से छह कंपनियाँ ऑलरेडी यूनिकॉर्न में तब्दील हो गई हैं, बढ़ गई हैं। तो ये बहुत अच्छा है, इससे wealth क्रिएशन भी होती है, नए नए सॉल्यूशंस भी ईजाद होते हैं और साथ में नौकरियाँ भी आती हैं लोगों के लिए। और बड़ी बड़ी कंपनियों में नौकरियाँ नहीं बन के ये स्टार्टअप्स में नौकरियाँ बन के बहुत ही एक डायनामिक इकोनॉमी क्रिएट की जा रही है। अब आते हैं कृषि की तरफ। अभी भी 60 प्रतिशत भारत ग्रामीण इलाकों में रहता है, तो कृषि बहुत महत्वपूर्ण है भारत के लिए। अच्छी बात क्या रही कि 2020-21 में हमने देखा ही नहीं कि एग्रीकल्चर नीचे जाए, एग्रीकल्चर समतल रहा, थोड़ा सा गिरा, बट ज़्यादातर लोगों ने एग्रीकल्चर को बनाए रखा और इसमें राष्ट्र की सरकारों और केंद्र सरकार और साथ में स्टेट्स की सरकारों को बिल्कुल हमें सराहना करनी चाहिए, उनकी प्रशंसा करनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने इंश्योर किया कि जो फसल कट रही थी वो मार्केट तक पहुँचे, किसानों को एक्सपोर्ट करने के नए नए तरीके दिए गए। हमारा एक्सपोर्ट बहुत बड़ा ये फार्म सेक्टर का, तो काफ़ी हद तक एक कोऑर्डिनेटेड रिस्पांस रहा पंचायत लेवल पे, ब्लॉक लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और आ, साथ में स्टेट सरकारों पे और केंद्रीय सरकार से भी। और अगले साल भी आ, हमें उम्मीद है कि एग्रीकल्चर तेज़ी से बढ़ना चाहिए।
इसमें आप फूड ग्रेन प्रोडक्शन देखिए तो ऑल टाइम हाई छू रहे हैं हम। इस साल उम्मीद है कि तीन लाख मिलियन टन आप सोचिए तीन सौ आठ मिलियन टन हम क्रॉस कर जाएँगे। सो लगभग सोचें तो भारत ने कभी भी इतना उत्पादन नहीं किया गेहूँ का, इसका राइस का, कोर्स सीरियल्स और दालों का, ये सब मिला के जो फूड ग्रेन प्रोडक्शन है हमारा ऑल टाइम हाई पे है। और ये उस टाइम पे है जबकि ब्राज़ील में ड्राउट है, कैलिफोर्निया के कुछ क्षेत्रों में पानी की कमी आ रही थी, रशिया यूक्रेन के बीच में जंग है, रशिया यूक्रेन मिलके उनतीस प्रतिशत दुनिया का वीट का, गेहूँ का एक्सपोर्ट वो दोनों करते हैं। पचपन मिलियन टन रशिया और यूक्रेन का है एक्सपोर्ट। तो ऐसे माहौल में भारत के पास इतना सरप्लस होना बहुत अच्छी बात है और इसको हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ेगी तो, और साथ में किसानों के जेब में पैसा जा रहा है इसके थ्रू। तो हमने जीडीपी ग्रोथ कवर किया, इंडस्ट्री, सर्विसेज और ग्रामीण। अब आते हैं फिस्कल डेफिसिट की तरफ। तो फिस्कल डेफिसिट क्या है? बेसिकली सरकार कमाती है हमारे पे टैक्स लगा के, तरह तरह के सेस लगा के और तरीके से डिविडेंड लेके आरबीआई से, सरकारी कंपनियों से और कुछ कैपिटल रिसीट सरकार के पास आती हैं, वो सब मिला के सरकार की जमा पूंजी होती है। उसके सामने सरकार खर्चा करती है और ये हो रहा है कि खर्चा ज़्यादा है, सरकार की आमदनी से खर्चा ज़्यादा है, उसको फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। वैसे तीन नंबर होते हैं, प्राइमरी डेफिसिट, रेवेन्यू डेफिसिट और फिस्कल डेफिसिट। बट मोटा मोटा हमारी समझ के लिए ये ठीक है। कोई यूपीएससी के लिए आप पढ़ाई कर रहे हैं तो ज़रूर चेक कर लीजिए प्राइमरी, रेवेन्यू और फिस्कल डेफिसिट में क्या डिफरेंस है। हमारे लिए ज़्यादातर मार्केट के लिए हम ये फिस्कल डेफिसिट का नंबर देखते हैं कि कुल सरकार का आमदनी और कुल सरकार का खर्चा, आ, और फिर जो ये नंबर निकल के आता है पंद्रह सोलह करोड़ रुपए साल का, वो हमारे जीडीपी का क्या परसेंटेज है। तो नॉर्मली हम कोशिश करते थे कि साढ़े तीन से साढ़े चार के बीच में ये फिस्कल डेफिसिट रहे। 2020-21 में क्योंकि इतनी बड़ी फर्स्ट वेव आई कोविड की मार के कारण सरकार ने अच्छी तरह खर्चा किया और ये लगभग 9.2 प्रतिशत पहुंच गया।
गत वर्ष में 6.8 प्रतिशत की उम्मीद है और यहाँ हमें लगता है कि सरकार कंजर्वेटिव है क्योंकि अभी तक ज़्यादा खर्चा नहीं किया गया है। तो 15-16 लाख के सामने अभी तक हमने आ, कुल साढ़े नौ लाख करोड़ का डेफिसिट ही किया है। सरकार की एक खजाने में एक लाख करोड़ रुपया पड़ा है। तो क्या ये चार महीनों में दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च में इतना खर्चा हो पाएगा? हमें लगता है नहीं। तो हो सकता है ये नंबर इससे भी कम आएगा और सरकार के पास सरप्लस रहेगा थोड़ा इस नंबर के ऊपर से अगले साल में खर्चा करने के लिए। तो बहुत अच्छा है कि सरकार ने कंजर्वेटिव एक एस्टिमेट दिया है और उससे भी वो अच्छा प्रदर्शन करेंगे। फिस्कल डेवलपमेंट्स क्या है? इकोनॉमी तो बहुत अच्छी तरह बाउंस बैक कर रही है, रिकवरी आ रही है, बड़े देशों में हम अग्रसर हैं, सबसे फर्स्ट हैं गत वर्ष में भी, इस साल अगले आगामी वर्ष में भी हम बिल्कुल नंबर वन रहेंगे। रेवेन्यू रिसीट्स जो हैं वो 67 परसेंट बढ़ गई पिछले साल के मुकाबले। अब रेवेन्यू में क्या क्या है सरकार का? डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स क्या होता है? जो हम और आप इंडिविजुअल इनकम टैक्स भरते हैं या जो कंपनियाँ, पार्टनरशिप्स, एलएलपीज वगैरह जो नॉन इंडिविजुअल कॉर्पोरेट टैक्स भरते हैं, वो डायरेक्ट टैक्स हो गया। इनडायरेक्ट टैक्स क्या हो गया? आपका जीएसटी जो है, तो आ, दोनों मिला के 67 परसेंट पिछले साल से बढ़ गए हैं। सरकार की उम्मीद थी पूरे साल के लिए लगभग 24 प्रतिशत की बढ़ोतरी रेवेन्यूज में, उसके सामने बहुत दमदार। और इनफैक्ट आपने देखा होगा जनवरी 2022 का जो जीएसटी का आंकड़ा है वो ऑल टाइम हाई एक लाख चालीस हजार करोड़ से ज्यादा आया। जहाँ एक लाख करोड़ भी करने के लिए हम स्ट्रगल करते थे, आ, पिछले कुछ महीनों से एक लाख बीस क्रॉस हो रहा था और जनवरी में तो एक लाख चालीस हजार करोड़ से ज्यादा का जीएसटी आया। तो बहुत बहुत अच्छा नंबर आ रहा है, दिखा रहा है कि इकोनॉमी बढ़ रही है, दिखा रहा है कि कंप्लायंस बढ़ रही है, लोग टैक्स भी भर रहे हैं और फॉर्मलाइज हो रही है इकोनॉमी। जो इनफॉर्मल इकोनॉमी थी, जो टैक्स के दायरे में नहीं आती थी, वो सिकुड़ रही है और जो इनफॉर्मल इकोनॉमी थी, टैक्स के दायरे में नहीं आती थी, वो सिकुड़ रही है और जो फॉर्मल इकोनॉमी है उसमें बढ़ोतरी हो रही है। तो ये सबके लिए अच्छा है, क्योंकि अगर टैक्स हर आदमी पे करे तो ये नहीं है कि किसी तबके के ऊपर भार पड़ा रहेगा। तो ये बहुत अच्छा है, इस तरह से टैक्स रेवेन्यू बढ़ रहे हैं।
कैपिटल एक्सपेंडिचर जैसे हमने बात किया तेरह परसेंट बढ़ा है साल दर साल। फिस्कल डेफिसिट अभी तक नवंबर तक छियालीस प्रतिशत था, दिसंबर तक पचपन प्रतिशत है। बीई होता है बजटेड एस्टिमेट, तो बजट में जो कहा गया था अभी तक पचपन प्रतिशत ही है। तो लगता नहीं कि छह दशमलव आठ प्रतिशत सरकार खर्च देगी। हो सकता है एक, एक लाख दो लाख करोड़ हमारे पास सरप्लस बच जाए अगले साल के लिए, जो Markets के लिए बहुत ही सुविधाजनक होगा, बहुत ही अच्छा होगा। गवर्नमेंट डेट जो है, सरकार का जो लोन है, वो भी कम होने की उम्मीद है। अभी क्या हो गया है, केंद्रीय सरकार और राज्य सरकारों का मिलके जो बोझ है उनके सर पे डेट का, वो जीडीपी का इक्यानवे प्रतिशत पहुँच गया है, इक्यानवे प्रतिशत पहुँच गया है। सौ प्रतिशत क्रॉस होता है तो थोड़ा डर लगता है। जैसे आपने देखा होगा जब ये यूरोप में ग्रीस वगैरह का संकट आया था, उन कंट्रीज का डेट टू जीडीपी ढाई सौ प्रतिशत था, 250 परसेंट डेट टू जीडीपी था उनका। हमारा इक्यानवे प्रतिशत हो गया। सरकार का जो प्रोजेक्शन है अगले दो साल में हम इसको अट्ठासी प्रतिशत ले आएँगे और धीरे धीरे इसको कम करते जाएँगे। इसको दो तरीके से कम कर सकते हैं। सबसे आसान है कि आप अपना जीडीपी बढ़ाइए, तो ये डेट है और उसके नीचे जीडीपी है, तो डिनोमिनेटर को बढ़ाइए, जीडीपी बढ़ा दीजिए तो ये कम हो जाएगा। दूसरा है कि रीपे करते जाइए डेट और नया डेट मत बनाइए, वो थोड़ा मुश्किल रहता है। उस तो अच्छी बात यह है कि ग्रोथ रहेगी, आठ दस प्रतिशत इकोनॉमी ग्रो करेगी, तो ये अपने आप ये जो रेशियो है इस पे अंकुश लगा रहेगा। सरकार ने और क्या अच्छा किया था पिछली बजट में, 2021 की बजट में, जो बजट से बाहर लोन होते थे उनको भी ये बजट में ले आए। तो ये बहुत अच्छा है क्योंकि एक जगह में बहुत पारदर्शिता से आपको पता लग रहा है कि कितना डेट सरकार उठा रही है। तो ये बहुत अच्छा हुआ। स्पेशली ये जो फूड कॉरपोरेशन का जो डेट होता है, एनएचएआई का होता है, हाईवे का, सड़कें बनाने का, इन सबको बजट में दिखाने लग गए। तो बहुत अच्छा ये सराह सराहना की विदेशी निवेशकों ने भी कि बहुत पारदर्शिता के साथ सरकार इसको आ, अपने बैलेंस शीट में दर्शा रही है। और स्टेट गवर्नमेंट्स ने तो बहुत ज़बरदस्त काम किया है, उनका भी 67 परसेंट उनका कैपेक्स पिछले साल बढ़ा है। तो स्टेट लेवल पे भी, राज्य सरकारों के लेवल पे भी बहुत अच्छा काम हुआ। तो फिस्कल हो गया सरकार का, मॉनेटरी आ गए हम आरबीआई की तरफ। वो मनी सप्लाई में क्या करते हैं उसको मॉनेटरी पॉलिसी कहते हैं। तो बैंक्स का जो क्रेडिट है, बैंक्स जो लोन देते हैं, आ, रिटेल निवेशकों को, रिटेल धारकों को, या फिर कॉरपोरेशंस को, या किसानों को कृषि क्षेत्र में, ये तीन तरह के, और फिर छोटे मझोले बिजनेसेस को, एमएसएमई जो हम कहते हैं, ओवरऑल क्रेडिट ग्रोथ अब नौ प्रतिशत आ रही है। यह बहुत अच्छा है। दो साल से क्रेडिट ग्रोथ हम देख रहे थे नहीं आ रही। रिटेल की क्रेडिट ग्रोथ, मकानों के लिए क्रेडिट ज़रूर तेज़ी से बढ़ रहा था, कॉर्पोरेट्स के लिए नहीं बढ़ रहा था। अब ये नौ प्रतिशत जो क्रॉस हो रही है ये बहुत अच्छा है। बैंक्स के लिए भी अच्छा है, इकोनॉमी के लिए भी अच्छा है, क्योंकि क्रेडिट जब बढ़ेगा तो हम देखेंगे कि इकोनॉमी भी तेज़ी से बढ़ेगी। दूसरी बात क्या है, जो खराब लोन है, ग्रॉस एनपीए जो है स्टेट बैंक्स के, स्टेट ओन्ड बैंक्स, ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात नहीं कर रहे, बट जो सारे राष्ट्रीय बैंक्स हैं उनका 11 प्रतिशत से लगभग 6.9 प्रतिशत आ गया और और भी कम होता जाएगा। उससे भी अच्छा नेट एनपीए 6 प्रतिशत से 2.2 प्रतिशत में आ गया। तो ये जो प्रॉब्लम चल रही थी सात आठ सालों से हमें कि बैंक्स की बैलेंस शीट स्ट्रेच्ड है, बैंक्स के पास बहुत सारे खराब लोन्स पड़े हैं और कैपिटल नहीं है, उसके कारण नया क्रेडिट नहीं दे पा रहे, वो सब अब खत्म हो गया। हमने देखा कि आ, ये आ, फिर से क्रेडिट भी बढ़ रहा है और एनपीए भी ये कम ले आए। साथ में कैपिटलाइजेशन जो हम करते हैं, बैंक्स को अपने कैपिटल रखना पड़ता है अपनी बैलेंस शीट के सामने। तो अगर सौ रुपये आप लेंड करते हैं, आपके पास 11 से 15 रुपए होने चाहिए जेब में, तब आप सौ रुपये लेंड कर पाते हैं। वो जो capital to risk weighted asset ratio है वो 13 प्रतिशत से सोलह दशमलव पाँच चार प्रतिशत हो गया। ये दिखाता है स्ट्रेंथ, हमारे जो सरकारी बैंक्स हैं उनकी स्ट्रेंथ अच्छी हो गई है। लिक्विडिटी बहुत अच्छी है। इनफैक्ट आठ लाख करोड़ रोजाना बैंक्स आरबीआई में जमा करवाते थे रोज रात को, तो इतनी लिक्विडिटी सरप्लस थी। धीरे धीरे आरबीआई ने अक्टूबर की पॉलिसी से इसको निकालना शुरू किया। अभी तक ढाई लाख करोड़ वो निकाल चुके हैं। अभी भी रोज का चार पाँच लाख करोड़ का सरप्लस है। लिक्विडिटी बहुत अच्छी है। ये पूरा मार्केट को हेल्प करती है। टाइट अगर हो मार्केट तो रेट्स बहुत बढ़ जाएँगे और चक्का जाम हो जाता है इकोनॉमी में। लिक्विडिटी रहती है तो इकोनॉमी चलती रहती है। तो ये आरबीआई ने बहुत अच्छी तरह से इसको मैनेज किया है। मार्च 2020 से लेके अभी तक बहुत अच्छी तरह इन्होंने पैनी नज़र भी रखी है और इंश्योर किया है कि लिक्विडिटी आती रहे। और एग्रीकल्चर को जो क्रेडिट जा रहा है, कृषि को, वो भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, तो ये भी सराहनीय है। और देखें तो आईपीओ मार्केट, स्टॉक मार्केट में आपने देखा ही कि पचहत्तर ऐसी इश्यूज आई अप्रैल से नवंबर 2021 में, लगभग नब्बे हज़ार करोड़ का पैसा उठाया गया। और भारतीय Markets ने लार्ज Markets, हम छठे बड़े मार्केट हैं दुनिया के, और टॉप टेन Markets में देखें तो हम टॉप परफॉर्मिंग मार्केट थे। हमारा एनएसई निफ्टी हो, बीएसई सेंसेक्स हो, स्मॉल कैप हो, मिड कैप इंडेक्स हो, भारतीय इंडेक्स टॉप परफॉर्मिंग रहे पिछले साल। और फिर थोड़ी बात इन्होंने की कि bankruptcy code for cross border, तो अच्छी तरीके से काम चल रहा है बेसिकली कि लोग आकर्ष, हम आकर्षक बनाएं भारत को, कैपिटल आए, फॉरेन कैपिटल आए और यहाँ बसे और यहाँ पे इंडस्ट्री लगाए, सर्विस इंडस्ट्री लगाए, ताकि रोजगार भी मिले और भारत की उपलब्धियाँ भी हों। <coughs> तो हमने कवर किया GDP growth, industry, agriculture, services, fiscal. अब हम आते हैं inflation की तरफ। inflation एक कर रहता है गरीबों के ऊपर। Inflation is a tax on the poor and the middle class. एक छुपा हुआ रिस्क रहता है। inflation बढ़ता रहा है पिछले, आप देखिए अगर ये नीली जो रेखा है वो कंज्यूमर inflation है और जो लाल रेखा है वो डब्ल्यूपीआई या होलसेल प्रोड्यूसर प्राइस आप कह सकते हैं, होलसेल जो बिजनेसेस को inflation पेश करनी पड़ रही है, फेस करनी पड़ रही है, वो है। तो inflation काफ़ी बढ़ी हुई है इकोनॉमी में, थोड़ी बहुत घटी। सरकार ने स्पेशली जो खाद्य पदार्थों की inflation थी उसको काबू में किया बहुत सारे मेजर्स लेके, और एग्रीकल्चर ने भी बहुत इसमें सहारा दिया। हमारे किसानों ने ज़्यादा प्रोडक्शन करके इसको सहारा दिया है कि फूड inflation हम कर पाए। सप्लाई साइड मैनेजमेंट सरकार फोकस ज़रूर कर रही है, बट inflation बढ़ रही है। एंड बाकी जो है price rise in pulses and edible oils, ये जो दालों का और खाद्य तेलों का आप देख रहे हैं किस तरह से कीमतें बढ़ी हैं। अब खाद्य तेल हम 60% भारत इसको इंपोर्ट करता है, बाहर से हम मंगवाते हैं। तो अब ये आ, हम आ, इस बजट में देखें तो सरकार ने फोकस दिया है कि किसानों को सब्सिडी दी जाएगी ताकि भारत इसमें आत्मनिर्भर हो जाए। जैसे दूध में हम आत्मनिर्भर हो गए, गेहूं में, धान में, हर चीज़ में आत्मनिर्भर हो गए। दालों में इस सरकार ने बहुत कमाल का काम किया पिछले छः सात सालों में। बहुत हद तक दालों में हम आत्मनिर्भर बन रहे हैं। तो अब खाद्य तेलों में ये उम्मीद है कि अगले दो तीन सालों में अच्छी पॉलिसीज़ के चलते हम घेरा बढ़ाएँगे इनके उत्पादन का भारत में और उससे फिर आत्मनिर्भर हो जाएँगे, बाहर से हमें मंगाना ना पड़े। जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है वो बढ़ा साढ़े बारह परसेंट। ज़्यादातर क्यों? एक तो पिछले साल कीमतें गिरी थी बहुत तेज़ी से, सो बेस इफेक्ट जो हम कहते हैं पिछले साल के मुकाबले बढ़ा है। इकोनॉमिक एक्टिविटी तेज़ी से बढ़ी तो रिवेंज कंजम्पशन आया, एकदम से तेज़ी से कंजम्पशन आ गया, उससे भी कीमतें बढ़ जाती हैं। और इंटरनेशनल प्राइसेस, जो कमोडिटी इंडेक्स है पिछले साल 2021 कैलेंडर में 28 प्रतिशत बढ़ा, तेल की कीमतें 55 प्रतिशत बढ़ी और भारत चौरासी प्रतिशत अपनी खपत क्रूड ऑयल की बाहर से मंगाता है। तो जब कीमतें बढ़ी वो सीधा पास थ्रू हो जाती हैं। एक आप नंबर याद रख लीजिए, अगर 10 परसेंट तेल की कीमत बढ़ती है विश्व के Markets में, भारत के ऊपर 0.5 परसेंट कंज्यूमर inflation बढ़ती है, तो दशमलव पाँच परसेंट कंज्यूमर की उपभोक्ताओं की inflation बढ़ जाती है और 10 परसेंट क्रूड ऑयल बढ़ता है तो होलसेल inflation भारत की एक प्रतिशत बढ़ जाती है। तो 55 प्रतिशत जब क्रूड ऑयल बढ़ा तो सोचिए 12 प्रतिशत पहुँच गई, पाँच परसेंट तो स्ट्रेट आपको क्रूड ऑयल से ही इसमें वृद्धि हो गई। ये आप नंबर ज़रूर जहन में रखिए। अब इलेक्शंस के चलते लगभग जनवरी या दिसंबर के एंड से सरकारी कंपनियों ने तेल की कीमतें नहीं बढ़ाई। सात मार्च को जैसे ही इलेक्शन ख़त्म हो गए, उम्मीद है कि आठ मार्च को बहुत बड़ी एक हाइक आ जाएगी पेट्रोल और डीजल की कीमतों में सरकारी कंपनियों के चलते। तो ये इस पे आप नज़र रखिए रखिए। बट फॉर्मूला ये है 0.5 परसेंट C P I, one percent W P I, दस प्रतिशत वृद्धि होने पे। इस साल जनवरी में ही 2022 में ऑलरेडी 17 प्रतिशत बढ़ गया तेल की कीमत। तो 17 प्रतिशत बढ़ा तो आप सोच लीजिए कि 0.8, 0.9 तो आपकी कंज्यूमर inflation पे इम्पैक्ट आ जाएगा अगले दो तीन महीने में, और आपकी डब्ल्यू पी आई पे नियरली दो प्रतिशत का इम्पैक्ट आ जाता है। तो बहुत मुश्किल है काम सरकार के लिए inflation को काबू में करना जब बाहर से ये इंपोर्टेड इंपोर्टेड inflation आती है कमोडिटी और ऑयल की कीमतों के बढ़ने से। ये हमें सोच के रखना है।
तो हमने कवर किया GDP, industry, services, agriculture, fiscal deficit, inflation, अब आखिर में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स। तो एक्सटर्नल सेक्टर, थोड़ा एक घूंट पानी पी लूं, गला सूखता है। एक्सटर्नल सेक्टर देखें तो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट और इंपोर्ट प्री कोविड लेवल से बढ़ गए हैं, ये बहुत अच्छी बात है। Significant pickup in net services, हमारे सर्विस एक्सपोर्ट भी बढ़ रहे हैं। कैपिटल इनफ्लोज पैंसठ बिलियन डॉलर छः महीने में आ गए, तो मतलब कि पूरे साल में आ, उम्मीद है कि 120-130 बिलियन डॉलर का नेट कैपिटल फ्लोज आना चाहिए भारत के अंदर, जो बहुत अच्छा है, हमारी इकोनॉमी की वृद्धि के लिए भी अच्छा है और इससे एंड में इंडस्ट्रियाँ लगेंगी, नौकरियाँ बनेंगी, सब कुछ होगा। बैलेंस ऑफ पेमेंट सरप्लस जो है छः महीने पहले छः महीने इस फाइनेंशियल ईयर के तिरसठ बिलियन डॉलर, तो सरप्लस में हम रहे बैलेंस ऑफ पेमेंट के तौर पे, इससे स्ट्रेंथ आती है इकोनॉमी की। फॉरेक्स रिजर्व्स हमारे 633 बिलियन डॉलर दिसंबर इकतीस तक आ गए। ये अब हम चौथे बड़े राष्ट्र हो गए हैं विश्व भर में जिसका बड़ा फॉरेन रिजर्व है। ऊपर है चीन है, जापान हो गया, सऊदी अरब हो गया और फिर भारत का नंबर आता है सबसे लार्जेस्ट फॉरेक्स रिजर्व्स। उन्नीस सौ इक्यानवे का जब संकट आया था हमारे पास दो हफ्ते के इंपोर्ट के भी पैसे नहीं थे और अब देखें तो हमारे पास तेरह महीने के इंपोर्ट, तो एक साल और एक महीने का हम इंपोर्ट अपने रिजर्व से ही कर सकते हैं। ये देश को बहुत सुदृढ़ बनाता है, इकोनॉमी को सुदृढ़ बनाता है, रेटिंग आपकी बढ़ती है, बाहर से पैसा उठाने आपकी कंपनियां जाती हैं तो उनको आसानी रहती है, वो देखते हैं इनके घर में कितना पैसा है और फिर देखते हैं कि भाई 600 बिलियन डॉलर तो इनके आरबीआई के पास फॉरेन रिजर्व पड़ा है। तो इससे देश की छवि बहुत बढ़ती है, देश की शक्ति बढ़ती है। यही जो हम बात कर रहे थे, सो 400 बिलियन से लगभग 633 बिलियन हो गया पिछले चार सालों में। बहुत ही स्ट्रॉन्ग ये भारत को बनाता है। तो ये हमने पूरी एक स्नैपशॉट देखी इकोनॉमी की। अब तीन चार और स्लाइड्स हैं जो इकोनॉमिक सर्वे ने बातचीत करी। आ, अगर आपको पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करिएगा जाने से पहले, और हो सके तो सब्सक्राइब करिए मेरा चैनल। बजट पे भी मैंने वीडियो डालना है, कोशिश करूँगा आज में हो जाए।
और किसी कारणवश फंसा रहा। पिछले हफ्ते बहुत सारे आ, मीडिया के शो करने पड़े, लगभग 20 शो किए, फिर सेमिनार्स में बोल रहा था, सीए इंस्टीट्यूट को एड्रेस किया, तो कहीं-कहीं इतने सेमिनार रहे पिछले एक हफ्ते में बजट के बाद कि वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिला। कोशिश है आज कल में वो भी आपको बजट का भी विश्लेषण भेजूंगा, बट ये एक इकोनॉमिक सर्वे मैंने बोला आप सब देख पाए तो अच्छा है। वैक्सीन में देखें तो एक सौ, वन फिफ्टी सेवन था, ये अभी एक सौ बासठ करोड़, वन सिक्सटी टू करोड़ हो चुका है। ये इकतीस जनवरी के फिगर थे, सोलह जनवरी के फिगर थे, अभी तो एक सौ बासठ हो गया। और हमारी कैपेसिटी है, दिन में हम चाहें तो एक करोड़ भी कर सकते हैं, तीस चालीस लाख तो ऐसे ही हो जाता है। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है ऐसे देश को कि हमने वैक्सीन भी अपनी बनाई और हमारा इतना स्ट्रॉन्ग नेटवर्क है कि इतनी बड़ी आबादी, दूर दराज आबादियों में भी हमने पूरा अपना वैक्सीनेशन पहुंचा दिया। तो नब्बे करोड़ की फर्स्ट डोज हो गई और छाछठ करोड़ दो डोजें हो चुकी हैं, अब सत्तर करोड़ की दो डोजें हो चुकी हैं। पूरे देश के लिए बहुत अच्छा है और ये सम्मान देना चाहिए हमें जिन जिन लोगों ने, डॉक्टरों ने, वैज्ञानिकों ने, कंपनियों ने जो बनाई दवाई और सरकारों, जो जिन सरकारों ने इसको इंश्योर किया कि मुफ्त में ये दवाइयाँ सब तक पहुँचें। इससे भारत बहुत अच्छी पोजीशन में है और अब हम एक्सपोर्ट भी करेंगे ये वैक्सीन, दुनिया के गरीब देशों को हम दे भी सकते हैं ये वैक्सीन, ये बहुत अच्छी बात है। एक्सपेंडिचर ऑन सोशल सर्विसेज जो है वो भी बढ़ा दिया गया है, लगभग आठ दशमलव छः प्रतिशत जीडीपी का वो बन रहा है और बढ़ता जा रहा है। लेबर अच्छी तरह से रिकवर हुआ है, एम्प्लॉयमेंट अर्बन सेक्टर में रिकवर हो रहा है, जॉब्स फॉर्मलाइजेशन, तो सरकार दे रही थी इंसेंटिव कि अगर आप अपने लोगों को ईपीएफओ में, प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप डालेंगे तो हम कुछ किश्तें हम भरेंगे। उसके चलते हमने देखा काफ़ी फॉर्मलाइजेशन हुई और मनरेगा में बहुत ज़बरदस्त काम हुआ। एक सौ दस, एक लाख दस हज़ार करोड़ का खर्चा मनरेगा में हुआ दो हज़ार बीस इक्कीस में। इक्कीस बाईस में उम्मीद है कि तिरानवे हज़ार करोड़ का खर्चा होगा और बाईस तेईस में भी एक बड़ा नंबर सत्तर हज़ार करोड़ से ज़्यादा मनरेगा में होने तय है। लगता है कि फिर वो वोट ऑन अकाउंट करके उसको बढ़ा दिया जाएगा, अगर ज़रूरत रहेगी तो बढ़ भी सकता है।
स्टेट्स को जो सेंटर असिस्टेंस देता है, ट्रांसफर्स देता है, वो बढ़ते जा रहे हैं और स्टेट्स का लिमिट भी बढ़ा दिया गया है। इस बजट में जो एक फरवरी को बजट पेश की गई, उस लेवल को भी अब चार लाख करोड़ का बोरोइंग स्टेट्स के लिए कर दिया और सरकार ने एक लाख करोड़ और स्टेट्स को प्रदान करने के लिए कहा है। वो एक लाख करोड़ रहेगा इंटरेस्ट फ्री, तो जीरो इंटरेस्ट पे पचास साल का लोन। तो वर्चुअली आप सोचिए पचास साल में रुपए की क्या कीमत रह जाएगी, एक लाख करोड़ की क्या कीमत रह जाएगी inflation से। तो वर्चुअली आप सोचिए ग्रांट ही है, चाहे स्टेट्स के बैलेंस शीट पे लोन की तरफ रहेगा, बट बहुत अच्छा एक तरीका है ग्रास रूट पे ग्रोथ लाने का। एग्रीकल्चर में तो आ, काफ़ी काम हो रहा है, एनिमल हस्बेंड्री बाकी चीज़ें भी, ताकि कृषि वर्ग में काम होता रहे, सिर्फ आ, वो आ, कृषि पे ही आ, निर्भर ना रहे, बट एलाइड एक्टिविटीज़ में, और साथ में क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन, ये ऑयल सीड, दालें, हॉर्टिकल्चर जो हम एक्सपोर्ट कर पाएँ, इसकी तरफ भी फोकस है। और स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ भी काम चल रहा है कि हाई वैल्यू एडेड किस तरह से किसान कर पाए। रिकमेंडेशन क्या कहते हैं, फोकस ऑन न्यू टेक्नोलॉजी, ये सब चीज़ें बजट ने कर दी। तो बजट के बारे में जब बोलूँगा तो ये कवर कर लूँगा आपके लिए, या पढ़ सकते हैं अपने आराम से। आर एन डी बढ़ाइए, ड्रोन्स का अनाउंसमेंट हो गया कि ड्रोन्स का यूज़ होगा हमारी कृषि में और रिसर्च और डेवलपमेंट होगा, food processing, mega logistics park, multi modal logistics park, ये ट्रेनें ऐसी लगाई जाएंगी जो कि फार्म प्रोड्यूस जल्दी से जल्दी बाहर पोर्ट्स तक ले जाएं ताकि बाहरी देशों में जाएं और किसानों का आमदनी बढ़ती जाए। तो सब काम ये हो रहा है। तो ये आज हमने कवर किया snapshot of Indian economy, publication division, press information bureau Bharat सरकार की तरफ से ये स्लाइड्स थी जो मैंने प्रस्तुत करी आपके लिए। आशा है आपको अच्छा एक भारतीय इकोनॉमी का एक ज्ञानवर्धन हुआ होगा और मैंने खुद खुद बहुत सीखा ये बनाने में, पहले इसको एक एक सूत्र में डालने के लिए और संक्षिप्त में आपको बताने के लिए एक एक स्लाइड में मैं थोड़ा थोड़ा टाइम ले रहा था, बट देखिए फिर भी 40 मिनट हो ही जाते हैं क्योंकि इतना डेटा है।
440 पेज का ये डॉक्यूमेंट है, मुफ्त उपलब्ध है साइट पे भारत सरकार की, तो वहाँ जाके आप ले सकते हैं अगर आपको रुचि हो तो, और नहीं तो पूरे साल भर में पढ़िए, दो पेज रोज के पढ़िए, आपका इतना ज्ञानवर्धन हो जाएगा, एटलीस्ट भारत की इकोनॉमी आप अंदर बाहर समझ जाएँगे पूरी तरह से। बट इसमें मैंने आपको निचोड़ दे दिया और सब कुछ कवर कर दिया, कॉम्प्रिहेंसिव भी है बहुत और आपको साथ में समरी भी आती है और कभी भी आप चाहें तो इसको देख सकते हैं प्रेजेंटेशन के साथ। तो इसके साथ आपसे विदा चाहूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया सुनने के लिए। हो सके तो लाइक करिएगा, हो सके तो सब्सक्राइब करिए। ये मेरा यूट्यूब चैनल है, यहाँ पे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और कौन सा विषय आप चाहेंगे वो भी मुझे बताते रहिए। मैं कोशिश करके पढ़ता हूँ, जवाब भी देता हूँ जब टाइम मिलता है। तो नए नए फिर आपके लिए वीडियो भी बना के लाता रहूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुभकामनाएं, सबका भला हो। Thank you.